बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to Abeeha's cooking. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम लोग अपने किचन में बना रहे हैं Chowmein, जो कि हमेशा की तरह मैं बनाऊंगी बहुत ही इजी और सिंपल वे के साथ। चलें जी, बगैर टाइम वेस्ट के रेसिपी की तरफ चलते हैं। Oil ले लूँगी मैं हाफ़ कप और हल्का सा इसको गर्म कर लूँगी और इसमें ऐड कर लूँगी मैं ginger garlic paste one teaspoon. इसको हल्का सा सोते कर लें और साथ ही इसमें Keema ऐड कर लें वन cup. मैंने लिया है बीफ का Keema, आप चिकन का भी ले सकते हैं और मटन का भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसमें चिकन भी ले सकते हैं। जितनी देर में Keema भून रही हूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें और इसको शेयर कर दें। ये Keema हमारा तकरीबन अब देखें वाइट हो चुके हैं। जितने में मैं Keema भून रही हूँ, दूसरे चूल्हे पे मैंने पानी रख लिया है। जब ये उबलना स्टार्ट हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी वन टीस्पून नमक और थोड़ा सा Oil, और इसमें मैं डाल दूँगी Chowmein. Chowmein को मैंने तोड़ लिया था, इसके दो पीस कर लिए थे, वो इसलिए कि अगर आप इसको ऐसे इतना रखते हैं तो वो खाने में बहुत मुश्किल होती है और पकाने में भी थोड़ी सी मुश्किल होती है। अच्छा जी, ये मैंने उबलते हुए पानी में डाल दिए हैं Chowmein या spaghettis. ये गाजर का एक पीस भी इसमें चला गया है। अच्छा जी, अब ये जब तकरीबन इसका cooking टाइम है सेवन टू एट मिनट्स, जब ये सही तरह से पक जाएगी तो हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे और ऊपर से ठंडा पानी डालेंगे ताकि चिपकने ना पाए और एंड में इसके ऊपर Oil डाल देंगे। ठीक है जी, अब मैंने इसको रख दिया साइड पे और Keema हमारा भुन चुका था। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक अदद प्याज। प्याज मैंने काट लिया था क्यूब शेप में और यहाँ पे मैं इसको कर लूँगी हल्का सा सॉफ्ट। ठीक है जी, हल्का सा सॉफ्ट ये हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक ही टमाटर, उसको भी मैंने सेम शेप में काटा हुआ है और यहाँ पे इसको मैं कर लेती हूँ मिक्स। ये दोनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी जब सॉफ्ट हो जाएंगी तो फिर हम इसमें बाकी Ingredients ऐड करेंगे। चलें जी, अब मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ गाजरें, जो कि मैंने बारीक बारीक काट ली हैं। दो गाजरें मैंने ले ली हैं। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर तो आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो इसको एंड तक देखें और अगर तो कोई आपसे इंग्रेडिएंट मिस हो जाता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे गाजरें मैं तकरीबन पाँच मिनट तक गला लूँगी क्योंकि ये मैंने बहुत बारीक काटी हुई थी, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगी। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ मैं soya sauce three tbsp, साथ ही इसमें मैं ऐड कर दूँगी Chilli sauce भी थ्री टेबल स्पून।
और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर लूँगी सिरका थ्री टेबल स्पून। ठीक है जी, ये मैंने इसमें ऐड कर लिए सारे सॉसेस। अब मैं इनको मिक्स कर लेती हूँ। अब थोड़ा सा इसका जो पानी है हम वो खुश्क कर लेंगे और फिर हम इसमें ऐड कर लेंगे स्पाइसेस। स्पाइसेस में ज़्यादा यूज़ नहीं होंगे, जस्ट नमक, Black pepper और कुटी लाल मिर्च यूज़ होगी। ठीक है जी, नमक ऐड कर लिया हाफ़ टी स्पून और Crushed red chilli भी यूज़ कर लिया हाफ़ टी स्पून ही और Black pepper भी हाफ़ टी स्पून। नमक इसलिए कम यूज़ किया है कि मैंने Chowmein में भी नमक ऐड किया हुआ था। अच्छा जी, आप इसको मिक्स कर लें और एंड में अब मैं जो बाकी की सब्ज़ियाँ वो ऐड कर लेती हूँ। शिमला मिर्च मैंने दो ले ली थी, वो ऐड कर लेती हूँ और बंद गोभी मैंने ले ली है, छोटा बाउल या एक कप जितनी। ठीक है, इनको सब्जियों को गलाना नहीं है, सिर्फ यहाँ पे मिक्स करूँगी। ठीक है, गाजर को हमें गलाना पड़ता है इसलिए वो पहले ऐड कर दी थी और ये सब्जियाँ एंड में ऐड की हैं। और वो अब मैं जो साइड पे रखी हुई है बॉईल करके Spaghettis वो इसमें मैं ऐड कर दूँगी और और इसको मैं यहाँ पे मिक्स कर लूँगी। दो चम्मच ले लूँगी उनकी मदद से, ऊपर नीचे ऐसे कर लूँगी ताकि Keema, सब्जियाँ, Spaghettis हर चीज़ आपस में मिक्स हो जाए। और ये तकरीबन हमारी मिक्स हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि कितने मज़े का इसका कलर है, कितना फ्रेश सब्जियाँ कलर अपना दे रही हैं और कितने ये मज़े के लग रही हैं। अब इसका कलर और ज़्यादा मैं इन्हेंस करूँगी और एंड में मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा Ketchup टू tbsp जितना, और इसको मैं यहाँ पे मिक्स करूँगी और आप देखें इसका कलर और ज़बरदस्त हो गया। चलें जी, ये हमारी अब तैयार हो चुकी है। हम इसको डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखें कितनी ज़बरदस्त लग रही है। आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और अपने फीडबैक से मुझे आगाह करना है कि कैसी बनी आपकी रेसिपी। ये देखें जी, लग रही है ना मज़े की। Thanks for watching my video. Kindly like, subscribe and share my video and also press the bell icon.